बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, सलामुन अलैकुम। आप तमाम का इस्तकबाल है प्रोग्राम Bachche Humara Future में, जहां लास्ट एपिसोड में हमने बात की चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ की। अगर स्टैटिस्टिक्स पे नज़र डालें तो महाराष्ट्र रैंक्स थर्ड। ये एक ऐसी बुराई है जो माशरे में काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है और हमें आज ज़रूरत है कि हम बच्चों को Good Touch Bad Touch के बारे में एजुकेट करें। Channel WIN की जानिब से हमने ये हमारी ज़िम्मेदारी समझी है कि हम हमारे बच्चों को एजुकेट करें, इनमें अवेयरनेस क्रिएट करें और यही वजह है कि आज के हमारे एपिसोड में हम बात करेंगे गुड टच और बैड टच के बारे में। तो आइए व्यूअर्स, सबसे पहले इस्तकबाल करते हैं हमारे गेस्ट अस्मा मैम का और आज के हमारे एपिसोड में मौजूद साजिद भी है। सलामुन अलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
सलामुन अलैकुम मैम।
वालेकुम सलाम नीलम।
जी, तो जैसे हम बात कर रहे हैं मैम गुड टच और बैड टच के बारे में, तो इस पर बढ़ने से पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि अगर हम देखें ग्लोबल रेशोज़ पर, स्टैटिस्टिक्स पर नज़र डालें तो चाइल्ड अब्यूज़ के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक 10 में से एक बच्चा अब्यूज़ होता है।
हम्म।
वहीं हिंदुस्तान में हर रोज़ 109 बच्चे सेक्सुअली अब्यूज़ होते हैं।
एब्सोल्युटली।
हम्म।
जी।
तो आपको क्या लगता है, क्या पॉसिबल रीजंस है कि ये इतना बढ़ रहा है?
Um, it's very disturbing and very sad to know these uh, figures and facts. Uh, but yes, it is on the rise and uh, थोड़ा बहुत तो ये है शायद कि मीडिया की वजह से सारी चीज़ें जो हैं वो अब बहुत तेज़ी से मालूम हो जाती हैं,
जी,
हम्म।
जो शायद पहले मालूम नहीं होती थी।
नहीं होती थी। हम्म।
तो अ, ये तो खैर मेरे ख़्याल से हज़रत लूत और बहुत पुराने ज़माने से चलती आ रही हैं सारी
हम्म।
ओ
बातें, मगर अ, ये है कि अब ज़्यादा पब्लिसाइज़ हो रही हैं।
हम्म।
हो रही है।
So that is one factor. दूसरी बात शायद वजह ये है कि there is too much access to pornography, too much access to YouTube, uh, too much access to uh, vulgar things, uh, और उसको बढ़ावा भी दिया जाता है, उसे
हम्म।
सोशल मीडिया जी
इनकरेज भी किया जाता है, सोशल मीडिया पर भी है। So that is another big reason and a big cause. And of course हराम की तरफ रग़बत, uh, दीन से दूर, uh, ये वाली चीज़ें भी uh,
मौजूद है
हम्म।
मौजूद हैं सोसाइटी में, लोगों में। uh, हराम खाना, ये हमारा बिलीफ है, मगर definitely it is one of the reasons, it is one of the reasons.
reasons.
फिर of course awareness, lack of awareness, प्रॉब्लम्स अनफॉर्चुनेटली, जैसे मैंने पिछले एपिसोड में कहा था कि ये uh, हमारी सोच है कि सिर्फ जो लोग मेंटल होते हैं या जिनको कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होती है या कोई परवर्टेड होता है तो वो ये हरकतें करते हैं।
हम्म।
अनफॉर्चुनेटली इट्स नॉट ट्रू। काफ़ी पढ़े लिखे, बाशऊर,
हम्म।
जी।
रिस्पेक्टेड लोग भी ये
भी है
हम्म।
हरकतें करते हैं, विच इज़
करते हैं।
अफसोस के साथ। हम्म।
बहुत बहुत अफसोस है, मगर करते हैं।
हम्म।
जी।
It is true. So there is no real reason for it. Maybe it's a sense of power, uh, a sense of influence, uh,
hmm.
authority.
authority, a sense of authority um, that makes them do it.
hmm.
Um, I don't have the right answer, but uh, yes, it is on the rise.
नाज़रीन, जैसा कि नीलम ने आपको एक फ़िगर बताया है कि अगर हम हिंदुस्तान की बात करें तो 109 बच्चे डेली अब्यूज़ होते हैं।
जी।
आप जब इतने सारे बच्चों को अब्यूज़ किया जा रहा है, अपनी हवस का शिकार बनाया जा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि हमें अपने बच्चों को अब सिखाने का वक्त आ गया है कि गुड टच क्या है, बैड टच क्या है।
बिल्कुल बिल्कुल
क्या है?
जहां हम सब कुछ उन्हें पढ़ाते हैं, अच्छा क्या है, बुरा क्या है, खाना कैसे खाते हैं, सब कुछ दी, चाहे दीन हो चाहे दुनिया हो, दोनों चीज़ें हम सिखाने की कोशिश करते हैं।
जी।
वहाँ पे एक चीज़ में हम बहुत पीछे हैं मैम, तो हम ये आज आपसे जानना चाहेंगे और बहुत ही अहम पैगाम हमें इसमें चाहिए कि क्या हम छोटे बच्चों को गुड टच और बैड टच बता सकते हैं, और बता सकते हैं तो कैसे बताएं?
बिल्कुल साजिद बता सकते हैं, अ, बल्कि मैं शायद पहले भी मेंशन कर चुकी हूँ कि early childhood association, ECA type of लोग हैं और ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एनजीओज हैं, सेफ्टी क्लब है, बहुत सारे लोग हैं जो इन इस अ, मुद्दे पर काम कर रहे हैं और बहुत intense they have dedicated you know their life for these causes.
हम्म। हम्म। hmm. Hmm.
And ECA का भी बहुत बड़ा कैंपेन है about good touch right touch, which we do in schools.
ji.
So yes, it is a very important topic uh, that should be uh, done uh, to raise awareness in schools, at homes, with parents, in parenting workshops. It's a very important topic. And uh, yes, छोटे बच्चों को बताना चाहिए।
कैसे बताना चाहिए? जी।
पिक्टोरियली uh, क्या होता है कि हम लोग बच्चों के साथ कॉन्वर्सेशन करते हैं, फिर हम uh, बच्चों को थोड़े पिक्चर्स दिखाते हैं, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस बताते हैं, uh, उन लोगों को उनकी लैंग्वेज में uh, उनके लेवल पर नीचे उतर के हम लोग टॉपिक को इंट्रोड्यूस करते हैं कि क्या चीज़ें हमें अच्छी लगती हैं, क्या चीज़ें हमें गुड फीलिंग देती हैं, जो हमें कंफर्टेबल लगती हैं, जिनसे हमको एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे फॉर एग्जांपल जब मम्मी हग करती है, ज़ोर से दबा के हग करती है या ज़ोर से किस करती है, तो हमें बुरा नहीं लगता।
Right.
It gives us a good feeling, it makes us happy.
hmm.
So anything that makes us happy and gives us a good feeling is a good touch.
हम्म।
किसी ने आपके सर पे हाथ रखा, किसी ने आपके गाल को दबाया, किसी ने आपका चिन किया, किसी ने आपके सर पे हाथ रखा, आपको टच किया।
चीक्स खुल गया। जी।
ऐसा तो नहीं है कि हम टच ही नहीं कर सकते।
हम्म।
आ, और अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली छोटे बच्चों के साथ ये है साजिद कि बच्चे Feel secure with touch. They like
Actually उन लोग को और क्या समझ में आएगा,
राइट, एग्जैक्टली।
उनको, they are very physical, मतलब ना फिजिकल की ज़रूरत होती है और अनफॉर्चुनेटली उनकी ये नीड जो है वो अब्यूज़ होती है, मिसयूज़ होती है।
love और अफेक्ट। हम्म, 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 हम्म,
तो यस, uh, uh, हमको बच्चों को ये समझाने की ज़रूरत है कि कौन सी चीज़ uh, उनके लिए अच्छी है,
अच्छी है,
हम्म,
which makes them feel good. And there are some things even for small children, एक सिक्स सेंस होता है, एक डिफेंसिव सेंस होता है आपका, जो आपको कहता है कि ये मुझे कुछ
हम्म।
ठीक नहीं लग रहा।
ठीक नहीं लग रहा। तो ये छोटे बच्चों के अंदर भी अवेयरनेस होती है और जिससे हमें उनको एम्पावर करना चाहिए, अ, समझाना चाहिए कि if you feel that this is not right, you should say no.
लेकिन माँ बाप को बताना चाहिए, ये ज़रूरी है बताना, because ये तो हम बात ही नहीं करते हैं बच्चों से।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल,
एग्जैक्टली,
कभी देखा होगा ऐसा समाज
एब्सोल्युटली।
राइट।
में है ही नहीं, कल्चर ही नहीं है हमारा, प्रॉब्लम ही यही है।
कल्चर ही नहीं है। तो हमें अब
झिझकते हैं ना।
हाँ,
जी बिल्कुल, तो हमें अपने बच्चों को सिखाना है कि जो चीज़ आपको अच्छी नहीं लग रही, you should immediately say no, don't do this to me, I don't
no,
okay,
like it. Even if it means कि कोई अंकल या कोई भी है आपके गाल को ज़ोर से दबा रहे हैं या आपकी नाक को ज़ोर से दबा रहे हैं, या उन्होंने आपको, even if he is holding your hand and you don't like it, then we should tell our children, give them the, uh, strength, the ability, the words to say
हम्म, hmm, hmm,
नहीं, ये ठीक।
no.
नहीं, जहाँ पे आपने होल्डिंग की बात की नीलम, वहाँ एक चीज़ और है कि बच्चों को ल-, लालच बहुत दी जाती है। ऐसी सिचुएशन में क्या करना है माँ बाप को, because बच्चे तो उनको चॉकलेट्स पसंद है, कोई भी आपको अगर देगा बच्चों को तो लोग खाने के लिए तैयार हो जाते
जी,
जी
हैं और ले भी लेते हैं।
और ले भी लेते हैं बआसानी। जी,
पर आजकल ये बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि अगर नीलम फॉर एग्जाम्पल मैं बच्चे को चॉकलेट दे रही है या मैं कि नीलम के बच्चों को दे रहा हूँ, तो हम इंटेंशन तो नहीं जानते ना पीछे क्या चल रहा है।
बिल्कुल, अ, बहुत सही बात है साजिद।
चल रहा है।
और I think वक्त के हिसाब से हमें थोड़ी चीज़ें अपनी सोसाइटी में, अपनी फैमिलीज़ में, अपनी पेरेंटिंग में चेंज करनी चाहिए। जैसे अनफॉर्चुनेटली जब हम छोटे थे, अ, तो हमको जैसे हमारी अम्मी फोर्स करती थी कि वो दादा हैं उनसे जाके मिलो,
हम्म, हम्म,
राइट, ये आज भी होता है।
वो मामू से जाके सलाम करो,
हम्म,
जी
अ, उन दादी से मिलो, फलानी खाला से मिलो। तो हम फोर्स करते थे अपने बच्चों को, उनको किसी करो, अरे वो आपको सलाम कर रही हैं, उनको किस करो, उनसे अपना मोहब्बत जताओ।
हम्म, हम्म, हम्म।
जी,
तो हम ये, अ, मेरे बचपन में भी हुआ है, तो it was not a bad thing और बहुत अच्छी चीज़ करते थे।
ये तो बहुत अच्छी चीज़ है लेकिन हाँ, हम्म,
मगर अब ज़माने के हिसाब से, माहौल के हिसाब से we have to be more cautious.
हम्म,
अब, अ, अनफॉर्चुनेटली, अ, अगर हम बच्चों को मिक्स्ड मैसेजेस नहीं दे सकते नीलम, एक तरफ हम उनसे कह
क्लियर रखना है।
हाँ,
रहे हैं कि गुड टच बैड टच, ये जो तुम्हें अच्छी ना लगे वो तुम ना करो, दूसरी तरफ हम किसी खाला मामू चचा के पास गए तो हम उनसे कह रहे हैं अंकल को किसी करो, चाचू को किसी करो, तो we are giving mixed messages, confuse हो रहे हैं
राइट, confuse हो जाते हैं बच्चे।
हाँ, क्योंकि
बच्चे।
जी,
उनको राइट,
एक तरफ आप खुद उनसे कह रहे हैं कि जो चीज़ अच्छी नहीं है से नो, दूसरी तरफ हम फोर्स करके कह रहे हैं कि वो चचा है मामू है तो उनको किसी करो,
जी।
हम्म।
क्योंकि वो आपसे कह रहे हैं कि किसी करो, या चॉकलेट दे रहे हैं आपको, या कोई आपके लिए गिफ्ट लेकर आए, या फ्रेंड है जी।
या फ्रेंड है तो कोई उसके लिए, हम्म, हम्म,
तो हम अपने बच्चों को ना बाज़ वक्त मिक्स्ड मैसेजेस देते हैं कि एक तरफ कहते हैं नो और दूसरी तरफ कहते हैं करो।
हम्म,
करो।
हम्म,
तो अनफॉर्चुनेटली आजकल के ज़माने के हिसाब से, माहौल के हिसाब से, we have to keep a strategy.
Hmm,
If you don't like it, say no.
Same.
So चाहे वो चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो
चाहे वो कोई भी हो,
जी।
दादा हो, चाहे वो मामू हो, चाहे वो चाचा हो, चाहे वो फुप्पी हो, चाहे वो खाला हो, you don't like it, say no, and then you should respect the child's wishes.
सगा हो या पराया हो, हम्म, हाँ,
जी, अगर बाउंड्रीज बना रहे हैं तो
ओके,
अगर क्लियर रहनी
क्लियर रहें,
क्लियर है, हम्म,
चाहिए, मिक्स्ड मैसेजेस बाउंड्रीज के अंदर नहीं होने चाहिए।
नहीं देना चाहिए।
फिर चाहे वो कोई अंकल ही आपके करीबी अजीज दोस्त रिश्ते, रिश्तेदार हों जिन्होंने गिफ्ट ला कर दिए हों बच्चे को, if the child is saying no, then you should respect his wishes.
Respect the child, exactly.
अच्छा, पर ये बहुत मुश्किल है, <laughs> शायद काम करना पड़ेगा, लेकिन
बहुत बहुत मुश्किल भी है जी, लेकिन ज़रूरी है कि हम हमारे
मगर ज़रूरी है ना,
ज़रूरी है।
बच्चों की चॉइसेस को भी रिस्पेक्ट करें,
हम्म, हाँ, क्योंकि हम सोचते हैं कि हमारे बच्चे को बुरा लग जाए चलेगा, लेकिन सामने वाले को बुरा
not just that
बाहर वालों को नहीं
सामने वाले को बुरा ना लगे।
नहीं लगना, नहीं लगना चाहिए।
मगर यहाँ पर बात नीलम बच्चे की चॉइस की नहीं है, यहाँ बात बच्चे को वो सेंस ऑफ सिक्योरिटी और बाउंड्री,
हम्म, हम्म,
एग्जैक्टली, राइट,
क्लियर बाउंड्रीज की है। You can not confuse children.
हम्म,
एग्जैक्टली,
और अनफॉर्चुनेटली हम आजकल के ज़माने में रिस्क नहीं ले सकते बच्चों को कंफ्यूज होने के लिए।
बराबर, हम्म, बिल्कुल,
कंफ्यूज होने का।
तो फिर बच्चे अगर कंफ्यूज होंगे तो वो खुद ही नहीं कहेंगे ना, आपने खुद ही तो फोर्स किया था उनको किस करने के लिए, तो अब वो मुझे वापस किस कर रहे हैं तो मैं क्या किस बात की शिकायत करूं।
जी जी, क्या कर सकता हूँ, एग्जैक्टली, उसे वो चीज़ नॉर्मल लगने लगेगी उसकी वजह से।
हम्म। एक्चुअली जो आपने बात कही है मैम, वो बहुत बारीक पॉइंट है और इस पे अगर हम लोग ध्यान देंगे नीलम तो शायद बहुत अच्छा काम हम लोग कर सकते हैं बच्चों के लिए।
कर सकते हैं, राइट।
जी
मैम, जहाँ हम बात कर रहे हैं गुड टच बैड टच की, और जिस तरह आपने कहा कि बच्चों के लिए बाउंड्री सेट करना, इन्हें एजुकेट करना बहुत ज़रूरी है,
हम्म,
जी।
तो वहीं अगर इंडियन कल्चर से हट कर साजिद हम वेस्टर्न कल्चर पर नज़र डालें या वेस्टर्न एजुकेशन पर नज़र डालें तो वहाँ एक सब्जेक्ट होता है सेक्स एजुकेशन, जहाँ इंडिया में हम बात भी नहीं करना प्रेफर करते हैं इन टॉपिक्स पर, लेकिन वहाँ बच्चों को छोटी एज से ये सब पढ़ाया जाता है, तो कितना हद तक ये सही है?
हम्म, हम्म,
जी,
तो मेरे पर्सनल ओपिनियन में तो sex education for small children is not needed.
Hmm,
It is not needed. Good touch and bad touch is definitely needed,
right,
hmm,
but sex education per se is not needed. Uh, definitely for teenagers, for older children, but not for very young children.
Depends on the age.
Depends on the age.
Ji,
And uh, हर चीज़ का एक वक्त होता है। Uh, I think along with sex education, uh, what we really need to pass on the message to our children is uh, that it's not about sex, it's about love, it's
hmm,
emotions,
about emotions, it's about being human. There is a difference between being human and being an animal.
hmm,
So, um, as children grow up, uh, these are the feelings that they should, these are the, uh, not feelings, these are the, uh, concepts that should come from home.
Exactly.
This is a part of parenting, to talk about love and not sex, to talk about emotions, to talk about being human, to respect, to respect the other person's.
Ji. Right, to respect. Ji.
एक और चीज़ यहाँ पर आ जाती है कंसेंट, जो हमें बहुत, I think before sex education we should talk about consent.
Consent, right.
कि, uh, एंड अगेन, uh, बहुत बारीक चीज़ है, जैसे आप कह रहे थे साजिद, uh, मुझसे कि, uh, बहुत बारीक लाइंस हैं, मगर अनफॉर्चुनेटली आजकल के ज़माने के हिसाब से we will have to be a little firm in our parenting.
hmm.
True.
तो जहाँ हम, uh, Good Touch Bad Touch के साथ करते हैं ना, उधर जो हम पहले बात कर रहे थे उसमें एक वर्ड आ जाता है consent.
हम्म।
You do I have the consent? अगर तुम मुझे अलाउ करोगे तो मैं तुम्हें टच कर रही हूँ, and then if you are not allowing me, you don't like it, then I shouldn't do it.
Ji. Ji.
And ये बहुत बचपन से सिखाने की ज़रूरत है।
जी। सिखाना चाहिए।
ओके।
साजिद, अगर ये चीज़ लोग समझ जाएं, जैसे मैम ने कंसेंट की बात की, तो हमारे हिंदुस्तान का जो रेप इशू है मुझे लगता है कम हो जाएगा, सॉल्व हो सकता है।
वो बहुत कम हो जाएगा।
ताकि यहाँ पे मसला यही आता है कि रिस्पेक्ट और कंसेंट, इन चीज़ों को लोग समझ ही नहीं पाते।
हम्म। जी।
जी, एंड, uh, लाइक यू सेड, खैर टॉपिक से हट जाएंगे हम लोग, मगर, uh, rape is also not rape by strangers, it is domestic rape too.
Hmm.
So, um, things like consent do matter. If you, उसका कोई कॉन्सेप्ट तो होना, हमारी सोसाइटी में उसका कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है।
Exactly.
Even if it is your wife, consent is required and important.
Required, it's important. Ji.
Okay, uh, ma'am, हम लोग जब बात करें गुड टच और बैड टच के ऊपर, तो एक बहुत बड़ा सवाल आज समाज में ये है कि आप किसी के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते, यकीन नहीं कर सकते। अब तो ऐसा हो गया है कि स्कूल्स में भी होते हैं और बस में भी होते हैं और घर पे भी साथ-साथ होते हैं। और घर पे ऐसा होता है कि सब अपने हैं, इसमें तो कोई पराया है नहीं। तो यहाँ पर, आ, अपनी आवाज़ को बुलंद करना या बच्चे को महफूज रखना एक बहुत मुश्किल काम है हमारे लिए।
जी।
Ji Sajid, and so sad, but yes, uh, जितने केसेस होते हैं उसमें से आधे से ज़्यादा cases are done by people who know the children and not by strangers.
hmm.
Ji.
So it is very unfortunate. Uh, but again, I would like to tell my viewers के, uh, अगर माँ ये जानती है कि बच्चों के साथ ज़्यादती हो रही है, या if she finds out, या अगर उन्हें शक भी हो, तो it is very very important that she takes the children away from that setup.
हम्म। hmm.
But यहाँ तो उल्टा होता है सोसाइटी में, हम बच्चों को ही चुप करा देते कि ऐसे ना बोलो, रिश्ते खराब हो जाएंगे।
हाँ।
नहीं, अ, नीलम, अ, क्योंकि, अ, आपको ये बात समझने की ज़रूरत है कि, अ, बच्चों को आप ना सिर्फ उनका मुस्तकबिल स्पॉइल कर रहे हैं, एक बहुत अहम चीज़ जो यहाँ पर आ, साजिद ने वो वर्ड यूज़ किया था वो ट्रस्ट का है।
हम्म। हम्म।
You are not able to trust your relations. जब आप बाप को ही नहीं ट्रस्ट कर सकते या सगों को, अपने घर के सगे रिश्तेदारों को किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकते, तो जब हम ट्रस्ट ही नहीं कर सकते तो फिर हम फ्यूचर में हमारी रिलेशनशिप सोसाइटी के साथ, लोगों के साथ या उस इंसान की अपनी पर्सनल रिलेशनशिप किसी के साथ कैसे बनेगी?
भाई बहन किसी पे भरोसा नहीं है, चचा बाबा दादा सब। हम्म। हम्म।
बनेगी, right,
All relationships are based on trust. So I think it is very important that the mother or whoever the caretaker is takes the children away from that situation ASAP.
Hmm.
You are supposed to take a stand for your children and you are supposed to take them away from that situation ताकि there is minimum damage. जो डैमेज हो गया उसका आप कुछ कर नहीं सकती, या अगर आपको ख़तरा है उस
कर नहीं सकते, राइट,
हम्म।
डैमेज का तो तो definitely you must take a stand and get away from that situation.
जी।
आपको हिम्मत करनी होगी क्योंकि आप सिर्फ ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी और बच्चों की ज़िंदगी स्पॉइल कर रही हैं, आप उसका फ्यूचर, उसका मुस्तकबिल, उसका मेंटल सेटअप, हर चीज़ बर्बाद हो जाती, थिंकिंग पैटर्न, हर चीज़ You know हर चीज़ स्पॉइल हो जाती है।
हम्म। हम्म। थिंकिंग पैटर्न सब कुछ। हम्म।
जी,
मैम एक सवाल यहाँ पे कर लूँ नीलम, शायद बहुत ज़रूरी सवाल मैं इसे समझ रहा हूँ, मुझे नहीं पता कि मैं सही कर रहा हूँ। एक बच्चा है नीलम जो 16-17 साल का है और आजकल इंटरनेट का ज़माना है, कुछ ऐसी चीज़ें उसने देखा है इंटरनेट पे, अब उसके पास कोई बड़ा तो है नहीं, अब उसके पास उसके घर की कोई बच्ची है जो 11-12 साल की है, 9 साल की है। एक बच्चा और बच्चे के साथ ही अगर ऐसा कर रहा है तो ऐसे में तो बहुत ही मुश्किल है समझना।
जी, तो इसमें जी बिल्कुल बिल्कुल सही है।
बहुत अब मतलब ऐसा केसेस आ रहे हैं, देखने को मिल रहा है,
इसमें गलती again there is a I think अगर बिल्कुल सही, मगर इधर साजिद अगर आप गौर करें और रिफ्लेक्ट करें और इस चीज़ को, इस सिचुएशन को देखें तो आपको क्या नज़र आता है?
because वो भी बच्चा है, ये बच्ची है। हम्म। हम्म।
क्या आपको ये नज़र नहीं आ रहा कि पेरेंट्स का बच्चे ने अगर कोई चीज़ इंटरनेट पे देखी फॉर एग्जांपल, तो कैसे देखी अगर पेरेंटल सुपरविजन थी तो? नंबर वन। नंबर टू, अगर बच्चे कुछ ऑब्सीन चीज़ें देख रहे हैं, कर रहे हैं, तो माँ बाप इतने गाफिल क्यों हैं?
हम्म। हम्म।
समझ रहे हैं आप? थर्ड थिंग, ये केस आने की, अपने बच्चों के पैटर्न्स को, बिहेवियर्स को देखने की, this is what parenting is all about.
Hmm.
You need to be in touch with your children.
Right,
हम हर एपिसोड में ये कहते हैं कि you have to be a part of your children's life, you have to do your parenting job. चाहे वो टीनेजर हो, चाहे वो छोटी बच्ची हो, चाहे वो कोई छोटा बच्चा हो आपके घर का, if the parent is doing his job, वो टीनेजर की वो नौबत ही नहीं आती ना।
हम्म।
राइट,
अगर खुदा, देखिए आप हर वक्त तो बच्चों को कंट्रोल नहीं कर सकते, मगर आप कि आप अपने बच्चे के बिहेवियर को देख सकती हैं, आप ये देख सकती हैं कि वो किस चीज़ में मसरूफ़ है, आप उसका फ़ोन लेके हिस्ट्री चेक कर सकती हैं कि वो क्या देख रहा है क्या नहीं देख रहा।
नहीं कर सकते। हम्म।
आप, आप मॉनिटर कर सकते हैं बच्चों को उन लोगों के रूम्स में कि what is going on.
hmm.
ध्यान रखना है,
हम्म।
ध्यान रखना है आपको, अलर्ट रहना है। आपका जवान बच्चा है, जवान बच्ची है, यू, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप पुलिस की तरह उनके पीछे पीछे घूमें,
हम्म।
हेलीकॉप्टर बिहेवियर ना रखें जी,
हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग नहीं चाहिए, मगर there is a balance, बिल्कुल गाफिल भी ना हो।
हम्म। पर कहाँ कहाँ पर हो सकता है ऐसी चीज़ें, क्योंकि 24 घंटा मॉनिटर करना या बच्चा
ना हो, राइट
नहीं, you are right, you are right, मगर, uh, मगर the thing is कि you are, you can, you can monitor, you can sense.
हमसे माँ बाप से दूर भी रह रहा है। हम्म। hmm. हम्म।
आप उस सेंस को डिनाई मत करिए कि नहीं मेरा बच्चा ऐसा कर ही नहीं सकता।
जी, ताकि एक्सेप्टेंस नहीं लाते हम कि
हम्म।
एक्सेप्टेंस कुछ, हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, बच्चे
हमारा बच्चा कुछ बुरा करेगा।
और अगर कभी पता भी चल जाता है तो माँ बाप ऐसा बिहेव करते हैं कि नहीं नहीं इसने नहीं किया है किसी ने।
बुरा कर सकते हैं, ढकाते हैं, छुपाते हैं,
हाँ हाँ।
जी
किसी बह में आ गया। नो, इट्स वो I think पहली गलती का थप्पड़
जी
हम्म।
बहुत ज़रूरी होता है
जी, लेकिन यहाँ तो यही होता है ना, मेरा बच्चा सबसे अच्छा वाले कॉन्सेप्ट में रह रहे हैं हम लोग,
जी, बहुत ज़रूरी होता है पहली गलती पर बच्चे को उसकी गलती का एहसास दिलाना, उसे करेक्ट करना,
करेक्ट करना
हम्म।
क्योंकि अगर आपने बच्चे की पहली गलती को शह दे दी तो फिर वो ज़िंदगी भर की गलतियां रोल आउट होती रहती हैं।
हो। जी मैम, जहाँ ये टॉपिक हमारा बहुत इम्पोर्टेंट भी है, हमारे आज के एपिसोड में हम कोशिश कर रहे हैं गुड टच और बैड टच के बारे में एजुकेट करें।
ओके। हम्म।
तो एक चीज़ जो बहुत अहम है कि जो बच्चों को और पेरेंट्स दोनों को पता होनी चाहिए, पेरेंट्स को पता होगा तो बच्चों को बताएंगे। तो हम चाहते हैं कि हमारे व्यूअर्स को आप ये बताएं कि अगर ह्यूमन बॉडी को देखें और बच्चों को गुड टच और बैड टच एक्सप्लेन करना है तो कौन से पार्ट्स को हम सेफ पार्ट्स कह सकते हैं या कहाँ के टच को हम डेंजर टच कह सकते हैं,
हम्म।
Absolutely, and it is very important कि हम बच्चों को uh, सिर्फ वर्ड्स में नहीं बल्कि एक्शंस में भी आपको uh, बताना है, बच्चों को एक्सप्लेन करना है।
एक्सप्लेन करें
uh, ए, मैंने बहुत सारे पेरेंट्स में, ग्रैंड पेरेंट्स में हैबिट देखी है कि वो अपने बच्चों को होठों के ऊपर प्यार करते हैं।
हम्म।
So it is about, it is about setting boundaries. जब फॉर एग्जांपल जब दादा, मामू, कोई और आपका सगा रिश्तेदार, बाप आपको होठों पे प्यार कर रहा है तो again isn't the child going to be confused if a stranger or somebody else kisses him on his lips?
जी, वो उसे नॉर्मल लगेगा।
वो उसे नॉर्मल लगेगा ना। जब आपके घर के फर्द आपको होठों पे प्यार कर रहे हैं, या आपकी माँ आपको होठों पे प्यार कर रही है, या आपके बाप आपको होठों पे प्यार कर रहे हैं, या दादा कर रहे हैं, या कोई भी, तो Where do you set boundaries?
हम्म।
How does a child know कि कोई दूसरा कर रहा है तो it's wrong,
जी।
अच्छा जी, तो नहीं करना है मतलब।
राइट? नहीं करना है, होठों पे प्यार बच्चों को नहीं करना है, सिखाना है।
ओके।
जी।
चाहे घर का कोई भी हो।
चाहे घर का कोई भी हो, आप मना करिए कि
जी।
हुँ।
होठों पे प्यार करना is not allowed,
No, big no no.
Hmm,
it's not allowed.
ji.
ये कोई बहुत मॉडर्निज़्म नहीं है इसमें।
मॉडर्निज्म नहीं है।
<chuckles> हाँ।
मैंने छोटे बच्चों के साथ अक्सर लोगों को होठों पे प्यार करते हुए देखा है।
हुँ।
It should be a big no, because that is how you set boundaries and you set a line
hmm.
Right.
कि kissing on the cheek is okay, anybody kissing you on the lips is not okay,
Not okay.
hmm.
because children are not able to make the, and especially very small children will not be able to know the difference.
hmm.
उनको तो ये पता भी नहीं चलेगा कि उनके साथ क्या हुआ,
हो क्या रहा है?
हाँ, तो इसमें तो एहसास भी नहीं होगा कि कोई उनको अब्यूज़ कर रहा है, सब एक ही जैसा लगेगा।
अब्यूज कर रहा है, सब एक ही जैसा। और अगर फ़र्ज़ करिए कि किसी घर में होठों पे प्यार करना नॉर्मल है, तो अगर बच्चा शिकायत भी करे कि उन्होंने ये किया या उन्होंने
हुँ। हुँ।
जी।
पप्पी करी मुझे अच्छा नहीं लगा, तो the nobody will take notice ना।
so
हुँ।
सो what, सो what, अरे भाई ओवर सेंसिटिव हो रहा है, या दूसरे लोग भी कवर अप कर सकते हैं कि भाई
जी, नॉर्मल ही लगेगा। जी, right.
ओके।
मैंने कौन सी ऐसी बात कर दी, सभी तो करते हैं, मैंने भी कर दी, व्हाट्स
Exactly.
हाँ,
the big, ये
Exactly.
पॉइंट हाँ।
सेंसिटिव हो गया।
हुँ।
So you have to set clear boundaries so that children are not confused.
Okay.
होठों पे प्यार करना not allowed, सीने पर प्यार करना, टच करना not
हुँ।
Not allowed.
allowed, anywhere in your pants, under your pants not allowed, on your body not allowed, and any touch that makes you feel uncomfortable, you should have the courage to say no.
No.
हुँ।
और ये करेज पेरेंट्स के थ्रू ही बच्चों में डेवलप हो सकती है।
ये करेज पेरेंट्स के थ्रू ही बच्चों में आ सकता है। जब तक पेरेंट्स अपने बच्चों को सपोर्ट नहीं करेंगे, उनको इनकरेज नहीं करेंगे, उनकी फीलिंग्स को रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, उनकी कंसेंट को रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, ये बच्चों के अंदर वो कंफ्यूजन ही रहेगा, वो जिसे कहते हैं ना वो स्ट्रेंथ, वो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा।
हुँ। हुँ।
तो ज़रूरत ये है कि पेरेंट्स ही सबसे पहले बच्चों को बिठाएँ,
हुँ।
जी
समझाएँ कि क्या सही है, क्या गलत है,
हुँ।
बिल्कुल
और वो भी खुद इन बाउंड्रीज को फॉलो करें ताकि बच्चे कंफ्यूज ना हों।
बिल्कुल। और एक और चीज़ नीलम, मैंने अक्सर देखा है कि इंडियन फैमिलीज में ये होता है कि आयाज होती हैं
कन्फ्यूज़ ना हो। हुँ। हाँ।
जी, जी।
who take care of young children, मालिश भी करते हैं, नहलाते धुलाते भी हैं, बुआ होती हैं, आया होती हैं, the people who work
मालिश एंड ऑल। जी।
hmm.
in the house for a long time, जिनको आप ट्रस्ट करने लगते हैं, तो वो लोग भी बच्चों को नहलाते हैं।
जी।
अब जाहिर सी बात है आप नहला रहे हैं तो आप टच करेंगे ना हर जगह,
हुँ।
जी।
तो फिर how does a child say कि this is this is right and this is wrong.
hmm.
ये मुझे अगर बच्चे रो रहे हैं और आया कहे कि भाई मैंने तो मैं तो नहला रही हूँ,
समझ कैसे आएगा?
तो वहाँ पे भी हम लोग को ध्यान देना है।
ये रो रहा है, तो वहाँ पर भी वो not just ध्यान देना है साजिद, अब तो अब तो ऐसी सिचुएशन आ गई है, आजकल तो ऐसी सिचुएशन आ गई है कि आप उसकी नौबत ही ना आने देना।
हम्म। ध्यान मतलब कैसे, तो फिर क्या बोले ना? हम्म। क्योंकि आजकल तो कल्चर हो गया है। हम्म। हम्म।
आप आप अप, आप अपने बच्चों को किसी गैर को हैंड ओवर करें ही नहीं। आप यंग एज से बच्चों की प्राइवेसी को रिस्पेक्ट करिए। From three four years the children should take a bath independently. You should close the door.
Right,
You should say आप नहा रहे हैं, मैं बाहर खड़ी हुई हूँ। You take a bath, you dry. मैंने तो देखा है सात आठ साल के बच्चों को नहला रहे हैं भाई, तो आप उन्हें इंडिपेंडेंट होने दे रहे ही नहीं, आप
हम्म।
एग्जैक्टली,
उनकी प्राइवेसी को रिस्पेक्ट कर ही नहीं रहे। तो जब उनकी प्राइवेसी को respect, there is no respect for their privacy, how will they develop their thought?
हाँ, ये है कि बाहर खड़े रह के हमें मॉनिटर करना है, देखते रहना है, उन्हें
देखते रहना है
जी,
गाइड करना है, ऐसा नहीं लगे कि सब दूर चले गए हैं।
जी बिल्कुल।
ओके।
एंड धीरे धीरे करना, ये नहीं कि आपने एकदम से बच्चों को बाथरूम में
हाँ जी, हाँ।
छोड़ दिया,
छोड़ दिया,
हाँ।
जी,
ऐसा भी नहीं। धीरे धीरे उनको इंडिपेंडेंट होना सिखाएं, ट्रेन करना है, थोड़ा थोड़ा step back when they are three years old, try to step back कि भाई नहाओ, खेलो, uh, जल्दी जल्दी अपने आप को ड्राई करो, टॉवल uh, रखा हुआ है, अपने कपड़े पहनो, क्लोज द डोर कि नहीं, you know shame shame नहीं देखते,
ट्रेन करना है उनके। हम्म।
नहीं देखते, राइट,
नेकेड बॉडीज को नहीं देखते, it's not allowed, it's not right, you know.
hmm. ये सब एकदम ओपनली बात करना है, ज़रा भी शर्म हो।
बिल्कुल ओपनली भी बात करना है और एक कल्चर सेट करना है।
हम्म।
राइट,
बिल्कुल।
मदर्स को, फादर्स को, you know they have to be careful कि वो लोग बच्चों के सामने चेंज ना करें,
ओके। हम्म।
जी
you know mothers change ना करें,
हाँ, ये भी बहुत ज़रूरी है।
जी जी,
जी।
फादर्स चेंज ना करें, वो वो
because जो वो देखेंगे वो वो सीखेंगे,
हाँ, उनको ऐसा, हम लोग को ऐसा लगता है कि वो छोटे बच्चे, उनको क्या ध्यान
सीखेंगे,
उनको क्या
जाए।
उनको क्या समझ में आएगा।
समझ आएगा,
But You
okay.
right right,
shouldn't, बहुत छोटे बच्चों के साथ, डेढ़ दो साल के बच्चों के सामने भी you shouldn't.
हाँ, वो देख रहे हैं और एक्ट भी वैसे ही करें। चलिए।
Children should not sleep in the parents rooms also.
hmm.
ओह, इतना एहतियात रखना है,
बच्चों इतनी एहतियात रखना है।
पर आजकल तो थोड़ा डिफिकल्ट है, अगर हम बड़े शहर की बात करें, वहाँ पे स्पेस नहीं
हाँ, मगर
घर
होता है, तो ऐसे में
जी
छोटे हैं,
क्योंकि सोल्यूशन के लिए हम लोग बैठे हैं तो चाहे वो भी सोल्यूशन तो हो ही जाना चाहिए।
you are you are right, but but these are tough choices that you have to make.
हम्म।
You cannot sleep in the same room as uh, with your children.
कितनी एज के अभी? 3-4 साल, 5 तो।
नहीं, डेढ़ दो साल भी you cannot sleep in the same room with your children. You cannot have a relationship in front of your children. You cannot change clothes in front of small children.
Hmm.
This is this is exactly where you need to make those changes. ये छोटी छोटी सी बारीकियां हैं जो आपको बच्चों के सामने, एक ज़माना था कि लोग बड़े आते थे तो दुपट्टा पहन लेते थे, सर के ऊपर दुपट्टा डाल लेते थे।
हम्म।
वो एक लिहाज, एक शर्म, एक एहतराम होता था।
एक अदब। हम्म। हम्म।
कहाँ है अब?
किधर है एहतराम?
कुछ ज़्यादा ही कल्चर को बदल दिया है।
कल्चर हो गया।
हाँ।
तो ये जब तक आप ये चीज़ें अपने घर के अंदर बिल्ड नहीं करेंगे, वो एहतराम, वो लिहाज बिल्ड नहीं करेंगे, it is not going to happen.
हम्म। हम्म।
Happen, right.
चलिए एक लास्ट सवाल करते हैं क्योंकि वक्त नहीं है।
जी।
ऐसा लगता है लोगों को कि शायद ये नीचे तबके के लोगों में होता है, तो क्या ये चीज़ें हर एक में पाई जाती हैं, चाहे वो
पाई जाती है।
Absolutely Sajid, it has nothing to do with,
अमीर हो चाहे गरीब हो चाहे लोअर हो मिडिल हो? हाँ हाँ, गंवार हैं, हाँ,
ताकि हम ये कहते हैं ना कि जो लोग ऐसा करते हैं वो जाहिल हैं, इनके पास एजुकेशन नहीं है, इसलिए करते हैं।
नहीं, एब्सोल्युटली नॉट. अनफॉर्चुनेटली बड़े बड़े घरों में, बहुत रिस्पेक्टेड फैमिलीज में, बहुत आला एजुकेटेड लोगों में भी आ, ऐसे लोग पाए जाते हैं। तो it has nothing to do with education, it has to do with mindset, it has to do with uh, awareness, and it has to do with, uh, I think, your conscious decision of parenting and developing a culture, in, a safe, trusting culture inside your house.
okay, hmm हम्म।
Right,
हाँ मैम, जो आज बातें आपने बताई हैं ये बातें बहुत ही अच्छी हैं, लेकिन इसे समझने में थोड़ा वक्त तो लग सकता है, लेकिन एक अच्छी उम्मीद हमें जगा सकती है, यानी हम बदल सकते हैं अपने आप को, अपने समाज को भी बदल सकते हैं। और ख़ासकर ये प्रोग्राम ही बच्चों के लिए है नीलम, और जैसा कि हम कहते हैं कि Bachche Humara Future, तो अगर फ्यूचर आपको बेहतर बनाना है तो आज का दिन आपको बेहतर बनाना होगा।
राइट, एग्जैक्टली।
इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात करेंगे और ऐसी ही अच्छी अच्छी बातें अपने नाजरीन के लिए हम यहाँ पर बात करते रहेंगे और आपको आपके ज़रिए मैसेज देते रहेंगे इंशाल्लाह।
Thank you, Sajid.
तो जी हाँ नाज़रीन, अगले एपिसोड में आप तमाम से गुजारिश करता हूँ कि एक बार फिर से हमसे जुड़िएगा, क्योंकि हम बात कर रहे हैं Bachche Humara Future. मैं और नीलम बहुत ही अच्छे अच्छे सवालात अगले एपिसोड में प्रेजेंट करने वाले हैं जो आपसे जुड़े हुए हैं, आपके बच्चों से जुड़े हुए हैं, यानी हमारे समाज से जुड़े हुए हैं।
जी।
इससे अच्छा आसान तरीका कि जहां पर आपको काउंसलिंग के लिए कोई ज़रूरत नहीं हो रही है या जाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, वहाँ हम आपको घर बैठे इतनी अच्छी बातें सीखने का मौका मिल रहा है। हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ेंगी अस्मा ज़ैदी साहिबा और उनसे हम बात करेंगे एक और मौजू पर जो हम सबसे जुड़ा होगा। इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, मिलिएगा ज़रूर, देखते रहिए Channel WIN। बहुत बहुत शुक्रिया।